Hello everyone, this is Hitesh Nanwani, welcome back to another market analysis video. आज है ट्वेंटी फर्स्ट फेब। पिछले दो तीन दिन से हम बैंक nifty पे डिस्कस करते हुए आ रहे हैं कि सैंतीस दो सौ पचास का लेवल हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर बैंक nifty इससे नीचे निकला, एक दो कैंडल सस्टेन किया तो हम सेल करेंगे। बैंक nifty सैंतीस दो सौ पचास के नीचे देखेंगे आप, आज एक कैंडल की क्लोजिंग भी दिया है, यहाँ पर एक सेल ट्रेड बनता था, मैंने भी लिया था, बट मार्केट यहाँ से ब्रेकडाउन को फेल करके ऊपर निकल गया और काफी अच्छा बुलिश रैली दिखा दिया। अगर मैं आपको अपनी पोजीशंस दिखाऊं तो ये मेरा एंजल ब्रोकिंग का एक यहाँ पर ऑप्शन बाइंग का छोटा अकाउंट है, तीन चार लाख का। इसमें आप देखेंगे सैंतीस पांच सौ की पुट ऑप्शन में मैंने लॉस किया है, सैंतीस दो सौ की पुट ऑप्शन में यहाँ पर मैंने भी लॉस किया है तीन चार हजार रुपए का। सैंतीस दो सौ में मेरा अच्छा खासा प्रॉफिट भी था जो मिस हो गया, बट इसी जगह पे यहाँ पर जो मेरा मेन प्रॉफिट आया वो कॉल्स के अंदर आया, सैंतीस चार सौ की कॉल, अड़तीस हजार की कॉल, ठीक है। अड़तीस हजार की कॉल में एक बड़ा प्रॉफिट था जो मिस हो गया, अड़तीस हजार से मार्केट रिजेक्ट किया, पर कोई बात नहीं, सैंतीस चार सौ की कॉल ने हमको सब कुछ रिकवर करके एक सिक्सटी थाउजेंड का डिसेंट प्रॉफिट दिया। बट मार्केट में लोग गलती क्या करते हैं, वो यहाँ पर पोजीशन को अगर सेल कर रहे हैं, सैंतीस दो सौ पचास एक एग्जाम्पल बता रहा हूं, अगर मार्केट इससे ऊपर निकल गया तो वो स्टॉप लॉस के साथ एग्जिट नहीं करते। उन्होंने ट्रेड ले लिया है, मतलब उनको लगता है कि मार्केट यहां से गिरेगा, थोड़ा और ऊपर आके गिरेगा, वो ऊपर और पोजीशन ऐड कर देते हैं सेलिंग की, मार्केट वापस से ऊपर आ जाता है वो और ऐड कर देते हैं। इस कारण से उनका ऑप्शन बाइंग में भी कैपिटल खाली हो जाता है। कभी भी आपको ऑप्शन बाइंग के अंदर एवरेज नहीं करना चाहिए, स्टॉप लॉस कट रहा है तो स्टॉप लॉस कटवा के अपना पोजीशन एग्जिट करना चाहिए। अगर डायरेक्शन चेंज हो रहा है तो हमें सेकंड डायरेक्शन में भी मार्केट यहाँ पर दूसरा ट्रेड देख के हमारा लॉस को रिकवर कर देगा। सिंपल एग्जाम्पल लो, सैंतीस दो सौ पचास के नीचे आपने सेल किया, सैंतीस तीन सौ पचास का यहाँ पर आपका स्टॉप लॉस हिट हुआ, मार्केट सैंतीस तीन सौ पचास से लेकर अड़तीस हजार तक आया है, सात सौ पॉइंट और ऊपर आया है। उस सात सौ पॉइंट के अंदर आप अपना सौ पॉइंट का लॉस तो रिकवर कर ही सकते थे, प्रॉफिट की बात नहीं भी करें तो। तो ये चीज आपको समझनी पड़ेगी कि जिद्दी होना मार्केट में आपको बहुत भारी नुकसान दिलवा सकता है। आपको सिस्टम को फॉलो करना है। अगर सिस्टम कह रहा है, चार्ट्स कह रहे हैं स्टॉप लॉस हिट हुआ है, स्टॉप लॉस कटवा के मार्केट से एग्जिट हो जाओ या दूसरे ट्रेड बाद में प्लान करो, उसी ट्रेड को सही करने की कभी भी कोशिश मत करो, ठीक है। स्टबर्न होना, जिद्दी होना बहुत बड़ी गलती है मार्केट के अंदर। अभी हम देख लेते हैं बैंक nifty कहां पर ट्रेड कर सकता है, कौन से लेवल्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। बैंक nifty यहाँ पर सैंतीस दो सौ पचास का हमारा लेवल था जिसके नीचे ब्रेक हुआ तो अभी हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल हो जाएगा सैंतीस हजार एक सौ पचास का, इसके नीचे बड़ी सेलिंग आएगी, ठीक है। ऊपर का लेवल की बात करें तो सैंतीस आठ सौ के ऊपर हम बाइंग प्लान कर रहे थे, अड़तीस हजार पचास तक मार्केट गया, फिर से डबल टॉप बना के नीचे गिर गया क्योंकि आज दो बजे एक यूक्रेनियन रशिया वॉर के ऊपर एक और बैड न्यूज आई है। बट अगर हम देखें तो अड़तीस हजार हमारे लिए रेजिस्टेंस है, सैंतीस हजार एक सौ पचास हमारे लिए सपोर्ट है। बहुत बड़ी रेंज है साढ़े आठ सौ पॉइंट की। इसके बीच में क्या ट्रेड नहीं मिलेंगे हमको? बिल्कुल मिलेंगे। कैसे मिलेंगे? राउंड नंबर देखो कहां पर है, जब भी लेवल समझ में नहीं आया राउंड नंबर को आइडेंटिफाई करो। इसके बीच में राउंड नंबर आ जाता है सैंतीस पांच सौ। सैंतीस पांच सौ पे यहां पर सपोर्ट लिया है, यहां पर सपोर्ट लिया है, सैंतीस पांच सौ पे इधर भी सपोर्ट लिया है। तो अभी कल के लिए हमारे लिए सैंतीस पांच सौ का लेवल काफी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। बैंक nifty क्लोज हुआ है सैंतीस सात सौ के आसपास, थोड़ा सा नीचे आता है, सैंतीस पांच सौ तक आता है। सपोर्ट अगर लेता है, एक ग्रीन कैंडल बनाता है तो सैंतीस पांच सौ पे हम बाइंग प्लान कर सकते हैं, बाय ऑन डिप।
अगर bank nifty नीचे थोड़ा सा नीचे खुल के डायरेक्टली सैंतीस पांच सौ को ब्रेक कर देता है और एक दो कैंडल सैंतीस पांच सौ के नीचे सस्टेन करता है तो सैंतीस पांच सौ ही आपके लिए रेजिस्टेंस बन जाएगा, उसके नीचे आप सेलिंग प्लान कर सकते हो। सैंतीस हजार एक सौ पचास दो सौ तक मार्केट आपको फिर से गिरता हुआ दिखाई देगा। थर्टी सेवन फाइव हंड्रेड एक क्रूशियस लेवल होने वाला है इस पूरी रेंज के बीच में। सैंतीस पांच सौ पे सपोर्ट बनता है, कैंडल बाइंग वाली बनती है तो बाय करेंगे। सैंतीस पांच सौ ब्रेक हो जाता है, उसके नीचे रेड कैंडल्स बनती है तो सेल करेंगे। तीन सौ पॉइंट चार सौ पॉइंट का टारगेट ऊपर, तीन सौ चार सौ पॉइंट का टारगेट नीचे। स्टॉप लॉस सौ पॉइंट से ज्यादा बड़ा स्टॉप लॉस मार्केट में हम अभी नहीं देंगे। बड़ी बाइंग कब आएगी? अड़तीस हजार पचास के ऊपर। बड़ी सेलिंग आएगी सैंतीस हजार एक सौ पचास के भी नीचे, बड़ी सेलिंग नहीं। आप डायरेक्टली सैंतीस हजार जो राउंड नंबर आएगा ना उसी के नीचे बड़ी सेलिंग प्लान करेंगे, क्योंकि ऑलरेडी हम सैंतीस दो सौ पचास के नीचे एक बार ट्रैप हो चुके हैं। अभी bank nifty का ऑप्शन चेन भी हम देख लेते हैं, कौन सा डेटा हमारे लिए ओपन होने वाला है। हम बात कर रहे हैं सैंतीस पांच सौ की, तो उसी को देख लेते हैं। थर्टी सेवन फाइव हंड्रेड पे हम बात कर रहे हैं सपोर्ट लेने की, मार्केट सपोर्ट लेगा तो सेवेंटी टू थाउजेंड की पुट राइटिंग है, मतलब मार्केट सैंतीस पांच सौ पे सपोर्ट ले सकता है। कॉल राइटिंग कितनी है? फोर्टी फोर थाउजेंड की कॉल राइटिंग है, मतलब अगर सैंतीस पांच सौ ब्रेक हुआ तो कॉल सेलर्स और पुट सेलर्स के बीच में कोई बड़ा डिफरेंस नहीं है, तो मार्केट गिर भी सकता है सैंतीस पांच सौ के नीचे, अच्छा खासा भी गिर सकता है, बट सैंतीस पांच सौ के नीचे सस्टेन करता है, कॉल राइटर्स बढ़ जाते हैं, पुट राइटर्स अपनी पोजीशन को एग्जिट कर देते हैं, तो उसके बाद में सैंतीस पांच सौ के नीचे दो तीन कैंडल्स के होल्ड करने के बाद हम इसके नीचे सेलिंग भी प्लान कर सकते हैं। इसके अलावा कोई खास डेटा ऑप्शन चेन पर मुझे नहीं दिख रहा है, जैसे इसके नीचे काफी ज्यादा देखेंगे कि भाई सैंतीस पांच सौ पे सेल कर रहे हैं तो कितना गिरेगा, सैंतीस हजार तक कोई बड़ी पुट राइटिंग नहीं दिख रही है, तो मार्केट थर्टी सेवन थाउजेंड तक भी गिर सकता है। अगर सैंतीस पांच सौ पे बुलिश ट्रेड लेते हैं, एक ग्रीन कैंडल देख के इससे ऊपर का टारगेट देखें तो अड़तीस हजार तक अगेन आपको यहाँ पर कोई बड़ा कॉल राइटिंग का डेटा भी नहीं दिखेगा, अड़तीस हजार तक मार्केट अगेन बुलिश भी हो सकता है। बीच में रुका हुआ मार्केट, सैंतीस पांच सौ इंपॉर्टेंट है, इससे ऊपर सस्टेन किया तो बाइंग, इससे नीचे सस्टेन किया तो सेलिंग। साढ़े तीन सौ चार सौ पॉइंट के टारगेट ऊपर की तरफ भी नीचे की तरफ भी सौ पॉइंट के स्टॉप लॉस के साथ। अभी हम यहाँ पर nifty को देख लेते हैं, nifty कहां पर ट्रेड कर रहा है। nifty के चार्ट पर हम यहाँ पर चले जाते हैं। अभी nifty में कल हमने डिस्कस किया था, ये फॉलिंग वेज चैनल है, ये नीचे ब्रेक करेगा, सत्रह दो सौ के नीचे एक सेल ट्रेड बनेगा। सत्रह दो सौ पे आपको सेल ट्रेड का मौका मिला, यहाँ पर मार्केट रिटेस्ट करने भी आया सत्रह दो सौ बीस को तो सेल मिला आपको। सत्रह दो सौ के नीचे सेल हम करते हैं तो सत्रह हजार अस्सी का हमारा टारगेट हिट हुआ। सौ पॉइंट से ज्यादा bank nifty में टारगेट मिला है तो इनफ है, कहीं ना कहीं सौ पॉइंट bank nifty में एक अच्छा प्रॉफिट है। अगर थोड़ा बहुत मिस भी होता है तो साठ सत्तर पॉइंट भी bank nifty में अच्छा प्रॉफिट होता है। अगर यहाँ पर हम देखें, मैंने आपको ये चीज भी कही थी, आपको पैटर्न कल की वीडियो अगर याद हो कि अगर मार्केट वापस से रेंज में मिलता है या इसी फॉलिंग वेज के बीच में मिलता है, इसके सपोर्ट लाइन के पास में, तो हम बाइंग प्लान कर सकते हैं। वापस से मार्केट इसी वेज पैटर्न के हाई के आसपास आता हुआ दिखाई देगा। मार्केट ने नीचे ब्रेक किया वेज पैटर्न को, वापस से ऊपर आया, इसके यहाँ पर दो सौ दस दो सौ बीस के आसपास बाइंग बनी, अगेन सत्रह तीन सौ वही फॉलिंग वेज पैटर्न का हाई का ही टारगेट हमको मिला।
अगेन फॉलिंग वेज के हाई पर सेल ट्रेड मिला है, यहाँ पर एंगल्फिंग बेयरिश पैटर्न बना है और वापस से मार्केट फॉलिंग वेज के यहाँ पर सपोर्ट लाइन तक फिर से गिरा है। काफी अच्छे ट्रेड मिले, एक ही वेज पैटर्न के बेस पे आपको nifty के अंदर आज दो से तीन काफी अच्छे ट्रेड मिले हैं। अभी देख लेते हैं nifty कल कैसे ट्रेड कर सकता है। अगेन सेम इसी पैटर्न को अभी तक फॉलो करेंगे। सत्रह हजार एक सौ अस्सी का जो लो बना है दिन को तीन बजे, अगर मार्केट फ्लैट ओपन होकर सत्रह हजार एक सौ अस्सी को नीचे ब्रेक करता है तो यहां पर पंद्रह मिनट में इसने रेंज बनाई है, रेंज भी नीचे ब्रेक हो जाएगी और फॉलिंग वेज वापस से नीचे ब्रेक हो जाएगा तो सत्रह एक सौ अस्सी के नीचे हम यहां पर एक फ्रेश सेल ट्रेड ले सकते हैं तीस चालीस पॉइंट के स्टॉप लॉस के साथ nifty में। अगर यहां पर गैप अप आ जाता है तो इसी वेज पैटर्न के अंदर फिर से बाइंग आएगी, अगेन आपका सत्रह हजार दो सौ अस्सी तक का टारगेट मिलेगा। पर ये रेंज जैसे जैसे छोटी होती जा रही है तो मैं आपको कहूंगा इसके बीच में थोड़ा सा ट्रैप मत हो जाना, थोड़ा सा ब्रेक होने दो इसको ऊपर या नीचे की तरफ, उसी के बाद में ट्रेड प्लान करो तो ज्यादा बढ़िया है। अस्सी नब्बे पॉइंट के टारगेट के लिए अगर आप फंस गए या ब्रेकआउट फास्ट मूवमेंट के साथ किसी एक तरफ आ गया तो आपका एक बड़ा स्टॉप लॉस भी हिट हो सकता है। इसलिए अगर इस रेंज के बीच में ट्रेड करते भी हो पच्चीस तीस चालीस पॉइंट का स्टॉप लॉस nifty के अंदर, सौ पॉइंट का स्टॉप लॉस bank nifty के अंदर। अदरवाइज इस रेंज का ब्रेक होने का वेट करो, उसी के बाद में आप ट्रेड प्लान करना। अगर ऑलरेडी गैप डाउन आ जाता है, गैप डाउन आने के बाद में यहाँ पर सत्रह हजार एक सौ पचास एक सौ अस्सी के आसपास nifty सस्टेन करता है तो भी सेलिंग बनेगी और इस बार जब गिरेगा तो सत्रह हजार अस्सी तक नहीं गिरेगा, इस बार डायरेक्टली सत्रह हजार राउंड नंबर तक भी ये बड़ी गिरावट दिखा सकता है। क्यों? क्योंकि ये जो पैटर्न्स बन रहे हैं ये एक बार फेल हुआ है, ठीक है, यहां से मार्केट बुलिश हो गया, अगर वापस से सेलिंग आती है तो दूसरी बार फेल नहीं होगा। मार्केट पहली बात तो रेंज में फंसा हुआ है और ब्रेकडाउन दिया तो ब्रेकडाउन फेल हुआ, अगेन बाइंग दी तो वो सारी बाइंग भी वापस से खत्म हो गई, तो कहीं ना कहीं सेलिंग प्रेशर nifty में ज्यादा बना हुआ है। bank nifty में उतना सेलिंग प्रेशर नहीं है पर nifty में है। nifty सत्रह हजार एक सौ पचास एक सौ सत्तर के नीचे वापस से सत्रह हजार राउंड नंबर तक भी गिरावट दिखा सकता है। अगर हम बात करें यहाँ पर nifty में ऊपर के लेवल्स की तो अच्छी बाइंग आपको सत्रह तीन सौ पचास के ऊपर मिलेगी जब ये वेज पैटर्न ऊपर की तरफ ब्रेक होगा। अभी हम चलते हैं nifty के ऑप्शन चेन के ऊपर, कौन सा डेटा हमारे लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। nifty का ऑप्शन चेन हम यहां से ओपन करेंगे, वही लेवल हम देख लेते हैं, सत्रह दो सौ का लेवल, यहाँ पर पुट राइटिंग है sixty four thousand, call writing है forty one thousand. Put writing ज्यादा है थोड़ी सी, थोड़ा सा यहाँ से लग रहा है बुलिश हो सकता है, बट nifty के अकॉर्डिंग सिक्सटी फोर थाउजेंड की पुट राइटिंग बड़ा डेटा नहीं है। bank nifty में सिक्सटी फोर थाउजेंड, क्योंकि bank nifty एक बड़ा इंडेक्स है तो सिक्सटी फोर थाउजेंड की पुट राइटिंग इंपॉर्टेंट डेटा हो जाता है, पर nifty के अंदर ये डेटा उतना इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि आप देखेंगे सत्रह हजार राउंड नंबर पे एक लाख छब्बीस हजार की पुट राइटिंग है कहीं ना कहीं, तो एक लाख छब्बीस हजार की पुट राइटिंग के कंपेरिजन में सिक्सटी फोर थाउजेंड की पुट राइटिंग यहाँ पर ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। nifty यहाँ पर सत्रह दो सौ को ब्रेक करता है, सत्रह एक सौ अस्सी के नीचे निकलता है, तो ऑप्शन चेन भी यही बोल रहा है कि सत्रह एक सौ अस्सी के नीचे सेल ट्रेड बनेगा और सत्रह हजार तक मार्केट गिरेगा, पर उसके लिए मार्केट को फ्लैट ओपन होना चाहिए, सत्रह एक सौ अस्सी को कैंडल में ब्रेक करना चाहिए। गैप डाउन में ब्रेक कर दिया तो फिर से ट्रेड मिस हो जाएगा। गैप डाउन आ जाता है तो सत्रह हजार एक सौ पचास एक सौ सत्तर के आसपास सस्टेन होने का वेट करेंगे, एक रेंज बनाने का वेट करेंगे, वो रेंज बाद में नीचे ब्रेक करती है सत्रह एक सौ पचास के नीचे तो गैप डाउन आने के बाद में भी सेल ले सकते हैं।
पर मार्केट थोड़ा सा ज्यादा वॉलेटाइल है, तो जहां पर भी ट्रेड करेंगे छोटे स्टॉप लॉस के साथ में ट्रेड करेंगे, अदरवाइज मार्केट कहीं पर भी कभी भी रिवर्स कर सकता है। ग्लोबल बैड न्यूज अभी भी मार्केट में बनी हुई है। आज भी दिन को ढाई बजे एक यूक्रेनियन रशिया वॉर के ऊपर एक बैड न्यूज आई है, तो मार्केट इससे इफेक्ट होगा, वॉलेटिलिटी क्रिएट करेगा। अभी वॉर होने वाला है नहीं होने वाला है, इसी के बेस पर मार्केट थोड़ा डिसाइड होगा कि यहाँ से जो रेंज है वो नीचे ब्रेक होगी चार्ट्स की या ये रेंज ऊपर ब्रेक होगी। तो जहां पर भी आप ट्रेड करते हो, जो भी लेवल आप फॉलो करके यहाँ पर ट्रेड करते हो, स्टॉप लॉस के साथ में एग्जिट करो, होप Trading मत करना। और target one is to two अगर आपको टारगेट मिल रहा है तो उसको आपको बुक करना चाहिए। अगर छोटा प्रॉफिट आ गया है तो अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करके अपने कॉस्ट पर लाना अभी के दिनों में आपके लिए बहुत जरूरी है, ठीक है। I hope आप सारे लेवल्स एंड पॉइंट समझ गए होंगे। If you like this video please click on like button and subscribe the channel. Thank you.